Hello everyone, myself Kritika and welcome back to Kritika BSc classes. So today talking about the CSIR UGC NET examination June 2021. Okay, so आपको पता होगा कि फाइनली जून 2021 के लिए आप CSIR UGC NET का फॉर्म डाल सकते हैं। काफ़ी टाइम के बाद फॉर्म रिलीज फाइनली रिलीज हो चुका है। सो, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि CSIR NET exam क्या होता है, उसका application procedure, eligibility criteria, age limit, paper pattern, opportunity, validity of score card. आज के इस वीडियो में हम इन सभी के बारे में फुल डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। जो चैनल पे पहली बार विजिट कर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे अगर हम CSIR NET की फुल फॉर्म की बात करें तो Council of Scientific and Industrial Researches होता है, इसका फुल फॉर्म होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं and entrusted the responsibility of the conducting joint the CSIR UGC NET in the CBT mode to NTA। ये कंडक्ट होता है, इसका जो नाम होता है वो CSIR UGC NET होता है। ये एग्जाम जो होता है सीबीटी मोड में होता है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड में होता है। और जो ये एग्जाम कंडक्ट करवाती है वो एनटीए करवाती है, यानी नेशनल टेस्ट एजेंसी करवाती है। Okay, so joint CSIR UGC NET is the test being the conduct of uh, conduct to determine the eligibility of the Indian National for the Junior Research Fellowship यानी JRF। JRF का जो फुल फॉर्म होता है वो जूनियर रिसर्च फेलोशिप होता है एंड फॉर द लेक्चरशिप यानी LS, जिसे कि हम LS कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर होता है। ठीक है, यहाँ पे CSIR NET के जो होता है हम डिटेल में देखेंगे कि इसमें आपके क्या, तो सबसे पहले अगर यहाँ पे हम सिंपल में बात करें तो CSIR UGC NET होता है वो आपको दो Opportunity देता है। पहला होता है JRF, दूसरा होता है LS यानी लेक्चरशिप, और एक होता है जूनियर रिसर्च फेलोशिप। ओके, जो कि आप in Indian university and the college subject in the filling the eligibility criteria down the laid down to by the UGC. Online application for the JRF NET are invited to test uh, in the year all India basic throughout the press, press notifications of joined the CSIR UGC NET for the JRF and the LS या फिर assistant professor in 2020. Okay. The test was the conduct only once due to the COVID nineteen pandemic. यहाँ पे कोविड नाइन्टीन की वजह से इस बार का फॉर्म जो था वो लेट हो गया, लेकिन फाइनली फॉर्म आपका रिलीज हो चुका है। आप two thousand twenty June two thousand twenty two के लिए आप फॉर्म जाके सबमिट कर सकते हैं, जो कि आपका थ्री थ्री दिसंबर से आपका फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे हमने इंफॉर्मेशन बुलेटिन से कुछ स्क्रीनशॉट लिया जो कि आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट डेट क्या है, तो यहाँ पे आप date, fees, date, fees detail and application procedure and joint CSIR UGC NET in the June two thousand twenty one का जो आपका फॉर्म था वो फाइनली रिलीज हो चुका है। यहाँ पे अगर हम नेम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो online registration and submission of application fraud throughout the NTA website, आप इस वेबसाइट पे जाकर वहाँ पे विजिट कर सकते हैं। जो कि joint CSIR UGC NET जो जून 2021 में था, 3 दिसंबर 2021 को फॉर्म फाइनली रिलीज हो चुका है, अब फॉर्म आउट हो चुका है। 2 जनवरी 2022 को आपकी लास्ट डेट है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम लास्ट डेट की बात करें तो successfully transaction of the examination fees आपकी तीन थ्री जनवरी 2021 को 11:50 पीएम तक आप फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। कैटेगरी एंड एप्लीकेशन फीस, अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करें तो जनरल कैटेगरी की जो जनरल ईडब्ल्यूएस की होगी उनकी जो टोटल फीस होगी वो 1000 होगी होगी। अगर ओबीसी एनसीएल की बात करें तो ओबीसी एनसीएल की जो फीस होगी वो आपकी 500 होगी, ठीक है। एसटी की बात करें तो एससी एसटी की जो फीस होगी वो 250 होगी, ठीक है। थर्ड जेंडर की अगर हम बात करें तो उनकी जो फीस होगी वो 250 होगी। एंड पीडब्ल्यूडी की बात जो है वो नील है, मतलब अब उनकी कोई फीस नहीं है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम name of examination and joint CSIR UGC NET June 2021 की बात करें तो correction in the particularly of application form only only आप कैसे ऑनलाइन वनली कैसे कर, कब तक करेंगे तो 5/1/2021 से लेके आप 9/1/2021 तक आपकी डेट है, ठीक है। And downloading of the admit card by the candidate for the NTA website पे आप जाके डाउनलोड एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ही एडमिट कार्ड आता है मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे बता दूंगी, ठीक है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो मोड ऑफ एग्जामिनेशन जो होगा वो आपका सीबीटी मोड पे होगा, ठीक है। अगर पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें कि पेपर पैटर्न कैसा होगा तो वो आपका एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें कितनी टाइमिंग होगी तो वो आपका 180 मिनट यानी 3 आवर्स का होगा। डेट यहाँ पे अगर हम डेट ऑफ एग्जामिनेशन शेड्यूल की बात करें तो वो आपका 29 जनवरी, 5 फरवरी, सिक्स सिक्स फरवरी एंड 2022 को रहेगा, ठीक है। टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो आपका शिफ्ट 1 जो होगा वो 9 AM से 12 PM 12 नून तक होगा, ठीक है। एंड शिफ्ट सेकेंड की बात करें तो 3 PM से आपका 6 PM IST में होगा, ठीक है। एंड अगर आपको सेंटर डेट एंड शिफ्ट जाना है तो आप CSIR UGC NET की एग्जामिनेशन में आप देख सकते हैं। And maintain the admit card आने के बाद आपको पता चल जाएगा, ठीक है। Display to record the answer key आपको भी आंसर की भी आपको वेबसाइट पे पता चल जाएगी एंड रिजल्ट भी डिक्लेयर होगा आपको आ, सारी वेबसाइट पे आपको पता चल जाएगी, ठीक है। एंड साथ ही साथ जो भी इन्फॉर्मेशन CSIR UGC NET से रहेगा मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे सब कुछ बताती रहूँगी, ठीक है। वेबसाइट की अगर आप वेबसाइट पे जाकर विजिट करके देखना चाहते हैं तो ये आपकी वेबसाइट की लिंक है, ये भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया है इन्फॉर्मेशन बुलेटिन से। तो joint CSIR UGC NET June June जो 2021 की कोर्सेज के लिए होगा उसकी आपका Eligibility criteria क्या होगा, ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, एमएससी।
आपका एमएससी होना चाहिए इक्विवेलेंट डिग्री से integrated BA B S M S B S four years होना चाहिए, B E B tech B pharma M B B S with a of the fifty five percent without of mark of the general U R A general E W S and the O B C candidate and the fifty percent होगा। इन जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए फिफ्टी फाइव परसेंट होगा और जो ओ बी सी के कैंडिडेट होंगे उनकी फिफ्टी परसेंट होगा। With candidate enrolled for the M S C having the complete ten plus two plus three years of the above qualification examination as the closing date on online submission of application for or also the eligible of to the apply in the above subject under the result awaited in the category on the condition they complete qualification degree in the requ- uh, requisite in the percentage of mark within the validity period of two years in the available the fellowships. अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, जैसे कि आपने ग्रेजुएशन हॉनेस्ट से फोर इयर्स में किया है आपने, तो उसके बाद आप C S I R U G C NET का एग्ज़ाम दे सकते हैं। बट उसके लिए क्योंकि जो जे आर एफ की जो ये ये आपकी वैलिडिटी का जो स्कोर कार्ड होता है वो आपका टू इयर्स के लिए होता है। तो आपको अगर आप करते हैं तो एम एस सी का, जैसे कि आपका एम एस सी में आप एडमिशन लेते हैं, एम एस सी में एडमिशन लेने के बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि जो वैलिडिटी पीरियड होता है वो आपका टू इयर्स के लिए होता है। ठीक है, बोल्ड करके एक हाईलाइट लिखा है, candidate possessing only bachelor degree और eligible to the apply only the junior research fellowships के लिए आप कर सकते हैं, जो कि जे आर एफ होगा आपका, and not for the lectureship lectureship assistant professor. आप जे आर एफ के लिए जो अगर आपने बैचलर डिग्री किया है तो आप उसके लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, आप एलिजिबल हैं, बट सिर्फ जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए करेंगे क्योंकि आप लेक्चरशिप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम अपर age limit की बात करें कि आपकी जे आर एफ और लेक्चरशिप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आपकी एज क्या होनी चाहिए, तो वहाँ पे ये हम देखते हैं। यहाँ पे अगर हम जे आर एफ की बात करें कि जे आर एफ के लिए आपकी एज क्या होनी चाहिए, तो maximum twenty eight years as the one seven two thousand twenty two में limit may be relaxable up to five years in the case of S C S T third gender person of the disability in the P W D female applicant and the three years case on the O B C non limit is the applicable for the current examination cycle only. ठीक है, यहाँ पे अगर हम लेक्चरशिप एल एस की बात करें कि एल एस में आपकी age limit क्या होनी चाहिए असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है नो अपर age limit, यहाँ पे आपकी कोई age limit नहीं होती है। यहाँ पे अगर हम मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पे एग्जामिनेशन का मीडियम कैसा होता है, the test will be the Hindi and English version. यहाँ पे जो ये एग्जामिनेशन का जो पेपर आता है वो हिंदी इंग्लिश दोनों वर्जन में होता है। Hindi medium in the application form will be the given bilingual paper and but candidate opening the English medium will be given English version only. अगर आप फॉर्म भरते हैं तो फॉर्म में आपका हिंदी इंग्लिश पेपर दोनों होता है। अगर आप फॉर्म सबमिट करें तो फॉर्म में अगर आपको इंग्लिश में पेपर देना है तो आप इंग्लिश भरेंगे, हिंदी में देना है तो हिंदी वर्जन आप फॉर्म सबमिट करेंगे।
तो
यहाँ पे अगर हम एग्जामिनेशन की बात करें कि आपका एग्जामिनेशन मोड ऑफ एग्जामिनेशन कैसा होता है, तो आपको पता होगा कि जो mode of examination the the examination will be conduct the computer based test यानी सीबीटी मोड में होता है। अगर हम paper pattern of question paper की यानी पेपर पैटर्न की बात करें तो the test will be consist the three part में आपका डिवाइड होता है। All the part will be the consist the objective type questions होते हैं जो कि मल्टीपल चॉइस यानी एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं। There will be the no break between the paper, paper में कोई भी ब्रेक आपका नहीं होता है, कंटिन्यू पेपर होता है। The subject wise the scheme is the examination as per detail below. यहाँ पे अगर हम लाइफ साइंस की पेपर पैटर्न की बात करें तो जो लाइफ साइंस का पेपर पैटर्न वो पार्ट थर्ड में डिवाइड होता है, part A, part B, part C. यहाँ पे जो टोटल क्वेश्चंस होता है वो आपका पार्ट ए में जो होता है वो ट्वेंटी क्वेश्चंस होता है, ठीक है। यहाँ पे maximum number of question to the attempt, आपको कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, तो जो पार्ट ए में जो आपका ट्वेंटी क्वेश्चंस होता है वहाँ पे आपको सिर्फ फिफ्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, फाइव क्वेश्चन आपको नहीं अटेम्प्ट यानी फिफ्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करना रहता है, ठीक है। Mark for the each correct answer, यहाँ पे अगर हम पार्ट ए की बात करें तो यहाँ पे जो आपका ट्वेंटी क्वेश्चन टोटल होता है वहाँ पे फिफ्टी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने रहते हैं। जो वन क्वेश्चन होता है वो आपका टू मार्क का होता है, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चन होता है, ट्वेंटी क्वेश्चन में एक क्वेश्चन होता है वो आपका टू मार्क का होता है। Mark for the each incorrect answer, negative marking part A B C is the twenty five percent होता है, जहाँ की अगर हम यहाँ पे बात करें तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे आपका निगेटिव मार्किंग कितना होता है, तो पार्ट बी में जो टोटल क्वेश्चन होता है वो आपका फिफ्टी होता है। फिफ्टी क्वेश्चन में मैक्सिमम जो क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने वो थर्टी फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। थर्टी फाइव क्वेश्चन यहाँ पे भी एक क्वेश्चन कितने आपका टू मार्क का होता है, जो यहाँ पे इनकरेक्ट आपका होता है निगेटिव मार्किंग होता है वो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट होता है, ठीक है। एंड वही अगर हम पार्ट सी की बात करें कि पार्ट सी में आपका जो अगर टोटल क्वेश्चन होता है वो सेवेंटी फाइव क्वेश्चन होता है। यहाँ पे सेवेंटी फाइव क्वेश्चन में जो आपको अटेम्प्ट करना है वो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहते हैं। वन क्वेश्चन जो होता है वो आपका फोर मार्क का होता है। यहाँ पे जो निगेटिव मार्किंग होती है वो आपका वन होता है, ठीक है। यानी यहाँ पे part A, part B, part C को जो तीनों को मिला के जो टोटल क्वेश्चन होता है वो आपका वन फोर्टी फाइव होता है। जहाँ की आपको जो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने वन फोर्टी फाइव में जो आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं वो आपको ओनली सेवेंटी फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहते हैं। एंड जो आपका जो टोटल मार्क होता है वो आपका टू हंड्रेड होता है, ठीक है। अगर आप C S I R U G C NET का syllabus देखना चाहते हैं कि syllabus क्या है, कितनी क्वेश्चन किस टॉपिक से पूछा जाता है, कितने क्वेश्चन कौन से टॉपिक से अटैम्प्ट किए जाते हैं और कहाँ से क्वेश्चन उठाया जाता है, इसका syllabus पूरा क्या होता है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगी, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पे अगर हम Opportunity की बात करें कि C S I R U G C NET करने के बाद आपके पास क्या Opportunity होती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं qualification for the NET L S will be make the eligible to apply for the teaching positions Indian college university will be make to eligible for the government funded project, ठीक है। आप अगर नेट एल एस का लेक्चरशिप असिस्टेंट प्रोफेसर का करना चाहते हैं तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी किसी भी कॉलेज में आप टीचिंग के पोजीशन पे आ सकते हैं, ठीक है। ये Opportunity आपके पास होती है। अगर आप लेक्चर अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो आप C S I U G C NET का एग्ज़ाम दे सकते हैं। एग्ज़ाम देने के बाद आप किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी कॉलेज में आप टीचिंग के रूप में, आप प्रोफेसर के रूप में लेक्चर दे सकते हैं, ठीक है। वहीं अगर हम पॉइंट नंबर सेकंड की बात करें, will qualifying the J R F provide the multiple benefits such, अगर आप जे आर एफ क्वालिफाइड करते हैं तो आपके पास क्या Opportunity हो है, तो यहाँ पे हम कुछ हम पॉइंट को देखें, eligibility for the lectureship, eligibility for the PhD entrance exam and full financial support throughout the your PhD। अगर आप जे आर एफ करते हैं तो जे आर एफ के बाद आपको पूरा फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता है। देन अगर आप पी एच डी आगे करना चाहते हैं तो उसके लिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम पॉइंट नंबर फर्स्ट की बात करें, the validity of the offer of the JRF award is the two years and will not be extendable. यानी जो जे आर एफ का आपका अवार्ड मिलता है उसकी जो वैलिडिटी होती है ओनली टू इयर्स की होती है, उसके बाद आपका उस वैलिडिटी का कोई महत्व नहीं रह जाता, ठीक है। एंड वहीं अगर हम पॉइंट नंबर सेकंड की बात करें तो the validity of NET LS की बात करें तो वो आपकी जो वैलिडिटी का स्कोर कार्ड होता है वो आपका लाइफ टाइम के लिए रहते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। जितने भी डाउट होंगे आपको C S I U G C NET को एग्जाम्स को लेके वो इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हुए होंगे, ठीक है। एंड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसका आंसर आपको दे दूंगी, ठीक है। सो चैनल पे पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए। एंड अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से हमें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for the watching.